प्रिय विद्यार्थी साथियों, जय हिंद। इस वीडियो में हम आपको सेकंड ईयर बीए, बीकॉम, बीएससी, बीएचएससी आदि की कक्षाओं के लिए व्यक्तित्व विकास या PERSONALITYDEVELOPMENT नामक VOCATIONAL COURSE के प्रेक्टिकल क्र. 5 के बारे में जानकारी दे रहे हैं कि इस प्रैक्टिकल का टाइटल क्या है और उसे किन पॉइंट्स के अंतर्गत आप बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। इसके साथ बने रहिए। बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप जानते हैं, सेकंड ईयर में व्यक्तित्व विकास में कुल मिलाकर 5 प्रैक्टिकल शामिल हैं। आप एक बार इस स्लाइड के माध्यम से उन पाँचों प्रैक्टिकल के टाइटल्स को पुनः देख लीजिए। इनमें से 4 प्रैक्टिकल के बारे में पहले ही वीडियो बनाकर चैनल पर अपलोड कर दिए गए हैं। यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप वहाँ से उन वीडियो को देखकर लाभ उठा सकते हैं। आइए हम शुरू करते हैं पांचवें प्रैक्टिकल के बारे में। आप देखिए एक स्लाइड जिससे आप समझ पाएंगे कि इसमें हमें कौन-कौन से बिंदु लिखना है। पांचवें प्रैक्टिकल का टाइटल है आध्यात्मिक बुद्धि एवं व्यक्तित्व विकास पर प्रतिवेदन लेखन, report writing on spiritual intelligence and PERSONALITYDEVELOPMENT। इसके प्रैक्टिकल को आप 8 पॉइंट्स में कंप्लीट कर सकेंगे। पहला पॉइंट है भूमिका, जिसमें आप बताएंगे कि बुद्धि के कई प्रकार होते हैं, उनमें से एक आध्यात्मिक बुद्धि भी होती है। एक मनुष्य को अपने व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए विभिन्न प्रकार की बुद्धियों से संपन्न होना होता है और उन बुद्धियों का उचित समावेश एक अनुपात में करके वो अपने जीवन को बहुत ही बेहतर ढंग से जी सकता है। स्वयं के लिए, परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए उपयोगी हो सकता है। ऐसी कुछ बातें आप भूमिका वाले पॉइंट में लिखिए। सेकंड पॉइंट की तरफ चलते हैं, आध्यात्मिक बुद्धि का अर्थ। इसमें आपको यह बताना है कि वस्तुतः आध्यात्मिक बुद्धि किसे कहते हैं। बुद्धि को पहले आप बताइए, फिर आध्यात्मिक का अर्थ बताइए, फिर दोनों को जोड़कर आध्यात्मिक बुद्धि का अर्थ बताइए। इसके लिए आप इंटरनेट और मनोविज्ञान की पुस्तकों का सहारा ले सकते हैं, जहां पर आपको अनेक प्रकार से इसका अर्थ स्पष्ट किया हुआ मिल सकेगा। विद्वानों की, विशेषज्ञों की परिभाषाएं भी मिल सकेंगी। परिभाषाओं के आलोक में आप स्वयं भी आध्यात्मिक बुद्धि के अर्थ को अच्छे से समझ लीजिए। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं तो आध्यात्मिक बुद्धि से संपन्न व्यक्तित्व वाले इंसानों की क्या विशेषताएँ होती हैं, इस पर आपको लिखना है। आध्यात्मिक बुद्धि वाले व्यक्तित्व की विशेषताएँ सामान्य बुद्धि से संपन्न व्यक्तित्व से काफ़ी अलग होती हैं। उनका रहन सहन, उनका खान पान, उनका बोलने का तरीका, उनका व्यवहार करने का तरीका, उनका परिस्थितियों में प्रतिक्रिया देने का तरीका, ये सब अलग होते हैं। आप इसे सूचीबद्ध कीजिए उन विशेषताओं को। अपने में खोजिए कि क्या वो विशेषताएँ जो आध्यात्मिक बुद्धि संपन्न व्यक्तित्व में होती हैं, उनमें से कुछ एक या एक से अधिक आप में भी शामिल हैं, कुछ अंशों में पूरी तरह से आदि आदि। अगले पॉइंट की तरफ अपन चलते हैं तो उसमें आपको लिखना है कि भारत एवं विश्व के तीन प्रमुख आध्यात्मिक बुद्धि से संपन्न व्यक्तित्व। आप एक भारत का ले लीजिए, एक अन्य देश का, एक किसी और देश का। इस तरह से तीन ऐसे व्यक्तियों को ढूंढिए जिन्होंने आध्यात्मिकता के क्षेत्र में बहुत जबरदस्त पहचान बनाई हो, अपनी आध्यात्मिक बुद्धि के बलबूते पर देश को और विश्व को नई राह दिखाई हो। जैसे उदाहरण के तौर पर भारत में एक रजनीश ओशो हुए हैं, इसी तरह से योगी अरविंद हुए हैं। ऐसे बहुत सारे भारतीय व्यक्तित्व आपको मिलेंगे जिनमें आध्यात्मिकता का चरम स्तर पाया जाता है। इसी तरह से दुनिया के इतिहास में भी आपको बहुत से ऐसे व्यक्ति मिलेंगे। पहले इन समस्त व्यक्तियों में से तीन व्यक्ति आप छांट लीजिए, उनके बारे में पढ़िए, समझिए और फिर एक एक दो दो पेज में उनके पूरे जीवन वृत्त को आप लिखिए कि उनमें क्या आध्यात्मिक बुद्धि थी, उनकी क्या उपलब्धियां रही, उनकी कौन सी बात से आप विशेष प्रभावित हुए। साथियों, प्रैक्टिकल लिखने के कार्य को आप एक गंभीर कार्य समझिए। ऐसा नहीं कि गूगल पर सर्च किया और जो कुछ भी आया उसको आप तेजी से लिखने लग गए, या आप, आपके दोस्तों ने व्हाट्सएप पर आपको जो कुछ भेजा उसको लिखने लगे। ऐसा करके आप प्रैक्टिकल की फाइल को भर तो देंगे, बट जो उसमें गुणवत्ता आना चाहिए और जो उस कार्य के माध्यम से आपके व्यक्तित्व में बदलाव आना चाहिए वो कभी भी नहीं आ पाएगा। और जैसे आपने अपने जीवन के 18-19 वर्ष अभी तक व्यतीत कर दिए हैं और कई तरह की कमियां आप अपने व्यक्तित्व में पाते हैं, कमियों का वह सिलसिला अनवरत जारी रहेगा यदि आप केवल परीक्षा की दृष्टि से, कार्य को निपटाने की दृष्टि से संपन्न करेंगे तो। अन्यथा इसी प्रैक्टिकल के माध्यम से आप बहुत कुछ सीख पाएंगे। अगले बिंदु की तरफ पहुंचते हैं, आध्यात्मिक बुद्धि विकसित करने के उपाय। अब तक आप समझ पाए हैं कि आध्यात्मिक बुद्धि क्या होती है, ऐसे लोग किन किन बातों में अलग होते हैं। दुनिया के कुछ आध्यात्मिक बुद्धि संपन्न व्यक्तित्व का भी अब आपने अध्ययन कर लिया है। तो अब यहाँ पर आपको इस पॉइंट को लिखने में सुविधा होगी कि आध्यात्मिक बुद्धि किस तरह से आप विकसित कर सकते हैं, किस तरह से आप स्वयं आध्यात्मिक बुद्धि से संपन्न एक व्यक्ति बन सकते हैं, क्या क्या उपाय उसके हो सकते हैं। जैसे प्रातः शीघ्र उठना, रात्रि में समय से विश्राम करना, अच्छी पुस्तकों को पढ़ना, ध्यान लगाना, योग करना, आध्यात्मिक बुद्धि संपन्न व्यक्तियों के प्रवचन सुनना, इस तरह से बहुत सारे उपाय हो सकते हैं जिनके माध्यम से आप भी आध्यात्मिक बुद्धि को विकसित कर सकते हैं। अगला पॉइंट देखिए, आध्यात्मिक बुद्धि का व्यक्तित्व विकास पर क्या प्रभाव पड़ता है। साथियों, बहुत स्वाभाविक है कि आध्यात्मिक बुद्धि से संपन्न हो जाने पर व्यक्ति का व्यक्तित्व अलग ही होता है, वो तेजवान बनता है, उसके चेहरे पर एक चमक आती है, उसकी वाणी में एक मिठास आती है, उसकी वाणी में एक ऐसा असर आता है कि जो भी उसे सुनता है वो बस सुनता ही रह जाता है, उसका अनुकरण करता है। समाज में बहुत प्रतिष्ठा बढ़ती है, वह पूज्य हो जाता है और साथ ही साथ उसका सानिध्य प्राप्त करने के लिए लोगों में एक होड़ लगी होती है। आध्यात्मिक व्यक्ति देश के विकास में अपने विचारों से अद्भुत अवदान देता है, बहुत प्रभाव पड़ता है, बहुत फर्क आता है। इन बातों को आप पॉइंट्स में आप लिखिए। मेरा अनुरोध यह है कि आप अपनी प्रस्तुति को जितनी स्पष्टता देंगे ना, उतनी ही आपकी प्रस्तुति प्रभावी होगी। यहाँ प्रैक्टिकल में तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे ही, साथ ही साथ ये आगे आने वाली बड़ी परीक्षाएँ जैसे पीएससी, यूपीएससी, उसमें भी यह पैटर्न आपको बहुत अधिक सफलताएँ दिलाएगा। अतः स्पष्टता से आप लिखिए। ऐसा साथियों, बच्चों, आप तभी कर पाएँगे जब आप अच्छी स्टडी करेंगे। नकल पर आश्रित रहेंगे ना तो फिर बहुत मज़ा नहीं आएगा। कई बार दुख होता है कि जब हम विद्यार्थियों को सीसी प्रोजेक्ट या प्रैक्टिकल वाले दिन ही कॉलेज की सीढ़ियों पर कहीं बैठे हुए देखकर जैसे तैसे दो चार छह पेज भरने की कुछ चेष्टा करते हुए देखते हैं तो ऐसा लगता है कि वह अपने माता पिता को बहुत ज़बरदस्त धोखा दे रहा है। बच्चों, आपके माता पिता की आपसे कुछ ज़्यादा ही अपेक्षाएँ हैं और आपका भी कर्तव्य है कि अपनी ज़िंदगी को ऐसा बेहतर बनाएँ कि माता पिता जब वृद्ध हो जाएँ तो आप उनकी आशाओं को पूर्ण कर सकें, उनका सहारा बन सकें। साथ ही जब आपका अपना भी परिवार हो तो आप उसका पालन पोषण भी एक बेहतर ढंग से कर सकें, उन्हें अच्छी ज़िंदगी दे सकें। और इसका एक ही रास्ता है, निरंतर अध्ययन, उच्च अध्ययन, अच्छा अध्ययन और उच्च प्रस्तुति। आगे बढ़ते हैं।
आध्यात्मिक बुद्धि एवं व्यक्तित्व विकास पर प्रतिवेदन, यह अगला पॉइंट है। अब तक आप पूरा समझ चुके हैं आध्यात्मिक बुद्धि क्या होती है, विशेषताएं क्या वगैरह वगैरह। इन सब जानकारी के आधार पर अब आप प्रतिवेदन लिखने के पैटर्न के अनुसार दो तीन पेजेस में आप बताइए। प्रतिवेदन कैसे लिखा जाता है इसके लिए थोड़ा सा आप सर्च कीजिए। आप चाहेंगे तो एक वीडियो के माध्यम से हम भी आपको बता देंगे कि प्रतिवेदन लिखते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, कोई प्रतिवेदन कैसे विकसित होता है। अंत में आप निष्कर्ष लिखिए कि इस प्रैक्टिकल से आपने क्या सीखा, क्या समझा, कौन-कौन सी बातें आप अपनाने के लिए प्रेरित हुए, किस राह पर अब आप आगे बढ़ेंगे। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए। आपकी कोई अपेक्षा हो इस चैनल से, किसी विषय विशेष पर मार्गदर्शन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, अपना नाम अवश्य लिखिए, अपने कॉलेज का नाम अवश्य लिखिए। मुझे ये महत्वपूर्ण बातें आप तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।